दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं बिना अल्ट्रासाउंड के दस ऐसे तरीकों के बारे में जिससे आप पता लगा सकेंगी कि गर्भ में लड़का है या फिर लड़की है। दोस्तों, हर महिला का सपना होता है माँ बनना, फिर चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हो। कानूनी तौर पर भारत में इसकी जांच पर रोक है, मगर आप कुछ ऐसे घरेलू तरीकों से भी इसे पता लगाया जा सकता है कि गर्भ में लड़का है या फिर लड़की है। दोस्तों, इन लक्षणों से आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आने वाले समय में बेटा है या फिर बेटी है। लेकिन दोस्तों, हंड्रेड परसेंट तो हम नहीं कह सकते, क्योंकि जब एक महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसके जो हार्मोनल चेंजेस होते हैं हर महिला के अलग-अलग होते हैं। इस वीडियो से आप थोड़ा अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं। तो दोस्त, दोस्तों फर्स्ट नंबर पर बात करते हैं। दोस्तों, माँ की कोख में लड़का है या फिर लड़की है, इस बात को जानने का सबसे अच्छा तरीका है महिला के पेट का आकार। अगर गर्भवती स्त्री के पेट का निचला हिस्सा फूला हुआ है और उभरा हुआ है तो गर्भ में लड़के होने के संकेत देता है। वहीं अगर किसी महिला के हाथ सुंदर, हथेलियां बहुत ही मुलायम हो जाएं तो यह लड़की होने के संकेत को दर्शाता है। दोस्तों, माना जाता है कि लड़कियां सौम्यता की को बढ़ावा देती हैं, उसके प्रभाव से गर्भवती स्त्री की सुंदरता बढ़ जाती है। दोस्तों, थर्ड नंबर पे बात करते हैं, यदि आपके गर्भावस्था के दौरान बाल बहुत झड़ने लगे हैं और आपका स्वभाव ज़्यादा चिड़चिड़ा हो गया है तो ऐसा माना जाता है कि लड़का होने के संकेत ये दर्शाता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगे हैं पहले से ज़्यादा और आपका स्वभाव है वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो गया है तो यह लड़का होने के संकेत माने जाते हैं। फोर नंबर बात करते हैं दोस्तों, जो महिलाएं गर्भावस्था में बाईं करवट ले, लेकर ज़्यादा सोना पसंद करती हैं तो समझ लीजिए आपकी कोख में लड़का है। इस दौरान स्त्री के सिर में काफ़ी दर्द भी रहता है। फाइव नंबर बात करते हैं दोस्तों, अगर किसी गर्भवती लेडी को आ, मतलब वह खूब पानी पीती हैं और पानी पीने के बावजूद भी उनके आ, जो यूरिन का कलर है वह डार्क पीला है, फिर भी उनको यूरिन पीले कलर की आ रही है तो दोस्तों ऐसा माना जाता है यह लड़का होने के संकेत दर्शाते हैं। दोस्तों सिक्स नंबर बात करते हैं, घर में लड़का है या लड़की है, इससे जांचने का सबसे बेहतर तरीका है बेकिंग सोडा। इसके प्रयोग के लिए गर्भवती स्त्री को सुबह उठते ही अपना सबसे पहले यूरिन को किसी वाल में रख दें। उसके बाद इसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा डाल दें। अगर यूरिन में झाग न निकले तो समझ लिए लीजिए गर्भ में लड़का है। सेवन बात करते हैं दोस्तों, कम भूख लगती है। अगर आपको प्रेगनेंसी के टाइम पर खाना खाने का मन ज़्यादा नहीं करता है तो गर्भ में लड़का होने का संकेत दर्शाता है।
एट नंबर बात करते हैं दोस्तों, यदि आपको गर्भावस्था के दौरान ज़्यादा उल्टियाँ होती हैं तो यह प्यारी बेटी होने के संकेत देता है। नाइन नंबर बात करते हैं दोस्तों, जिन महिलाओं को गर्भावस्था में पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द होता है, इसे लड़की होने का संकेत माना जाता है। टेन नंबर बात करते हैं दोस्तों, जिन स्त्रियों के प्रेगनेंसी में मुहासे ज़्यादा निकल आते हैं, चेहरा काफ़ी ढल जाता है, मतलब काला हो जाता है, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जो आने वाला समय है उसमें लड़का होने के संकेत देता है। तो दोस्तों ये थे कुछ हार्मोनल चेंजेस जो हमारे बॉडी में प्रेगनेंसी के टाइम पर अक्सर दिखते हैं। तो इससे हम थोड़ा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बेटा होगा फिर बेटी होगी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप इसी तरह से प्रेगनेंसी से जुड़ी वीडियोस देखना चाहती हैं तो हमारे channel pregnancy knowledge help को अभी सब्सक्राइब कर Bell button all पर प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको इसी तरह की मतलब वीडियो की notification मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।